लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए TV1 India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए। अगर सब कुछ ठीक रहा तो नवी मुंबई से मुंबई के बीच याच बोट के जरिए सफर आसान हो जाएगा। जी हां, बेलापुर में प्रस्तावित भारत के दूसरे MarinaProject को लेकर जिस तरह की हलचल तेज हुई है, उससे तो यही संकेत मिल रहे हैं। बीजेपी विधायक मंदा म्हात्रे ने सिडको अधिकारियों के साथ हुई बैठक के हवाले से दावा किया है कि जल्द ही MarinaProject की शुरुआत होगी। असल में वर्ष 2015 से ही पूर्व मंत्री गणेश नाइक के ग्लास हाउस की जगह मरीना प्रकल्प को प्रारंभ करने की कवायद चल रही है, लेकिन आज तक इसका विकास सिर्फ कागजों तक ही सीमित रहा है। हालांकि विधायक मंदा म्हात्रे का दावा है कि अब जब सभी जरूरी परमिशन मिल गई है तब MarinaProject साकार होकर रहेगा। देखिए रिपोर्ट।
अब पूरी मरीना की प्लान बना ली है। ये इनफैक्ट इस एरिया का, वेस्टर्न इंडिया का एरिया का पहला बड़ा मरीना बनेगा। यहाँ पर सुंदर एक मरीना बनाने की यहाँ पे कोशिश की जा रही है। इस वक्त उसकी प्लान बन गई है, इसके अभी एस्टिमेट्स हमको बनाने हैं। सिडको, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, NMMC और मैरीटाइम बोर्ड, हम तीनों जॉइंटली ये प्रोजेक्ट आगे लेके जाएंगे। हमारा ये अंदाज़ा है कि ये प्लान के एस्टिमेट्स और टेंडर, अब एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल अगले 3 महीने में हो जाएगी और जो टेंडर फाइनल करते करते 26 जनवरी तक अपेक्षा है कि काम की शुरुआत हो जाए।
सिडकोची कल्पना आहे की ह्या नव्या मुंबईतला लँडमार्क व्हावं आणि आमची सगळ्या नागरिकांची इच्छा आहे की गोवर्धनी मरीना म्हणून याचं नाव देण्यात यावं आणि आजपासून आम्ही तेच नाव इथे जाहीर करत आहोत.
Navi Mumbai के बेलापुर का यही वो रेती बंदर इलाका है जहां भारत का दूसरा MarinaProject साकार होने वाला है। अगर सब कुछ ठीक रहा तो 2022 में यहां से याच बोट चलेगी। मुंबई और एलिफेंटा के बीच जल यात्रा होगी। यहां गार्डन और योगा सेंटर बनेंगे। एम्फी थिएटर और याच पार्किंग तैयार होगी। सिडको, मैरीटाइम बोर्ड और नवी मुंबई महानगर पालिका तीनों संयुक्त रूप से इस MarinaProject का विकास करने वाली हैं। बीते 6 सालों से यह प्रोजेक्ट सिर्फ राजनीतिक घोषणाओं और फाइलों में उलझा पड़ा है। सिडको अधिकारी खामोश हैं, लेकिन बीजेपी विधायक मंदा म्हात्रे को विश्वास है कि MarinaProject अब साकार होकर रहेगा। सिडको अधिकारियों के साथ हुई बैठक के हवाले से हाल ही में मंदा म्हात्रे ने दावा किया कि इसके लिए सभी जरूरी विकास परमिशन मिल गई है। प्राथमिक विकास के लिए 15 करोड़ की निधि भी सुनिश्चित कर दी गई है और अब जल्द ही इसके निर्माण प्रक्रिया की शुरुआत होने वाली है। आप खुद ही सुन लीजिए।
आज ये जो मरीना प्रकल्प बन रहा है, आपको मालूम है, गए 3-4 सालों से मैं उसके पीछे थी। पर्यावरण की परवानगी नहीं मिल रही थी, वो मिल गई। अभी उस परवानगी से टेंडर हो गया है, टेंडर स्वस्तिक इंफ्रास्ट्रक्चर को मिला है और वो काम करेंगे। जल्दी से ही उधर भूमि पूजन हो जाएगा और काम चालू हो जाएगा। बहुत लोगों को दिलासा मिलेगा, यहाँ पर्यटन को चालना मिलेगी और सभी लोग खुश रहेंगे, क्योंकि जिसको भी बॉम्बे जाना है तो आज मालूम है आपको कार लेके जानी पड़ती है, 2-2 घंटा ट्रैफिक में रहना पड़ता है। इस ट्रैफिक के वजह से अभी 3-3 जेटी चालू हो रही है, नेरुल की है, बेलापुर में बन रहे और मरीना। ये 3 में से प्रवासी वाहतूक होगी, लोगों का टाइम बच जाएगा, लोगों को जो पैसा लगता है वो भी बच जाएगा और जो प्रदूषण है उससे भी एक मुक्ति मिल जाएगी।
बताना जरूरी है कि वर्ष 2015 से ही बेलापुर में MarinaProject को साकार करने की कवायद चल रही है। तत्कालीन सीएम Devendrafadnavis ने इसकी मंजूरी दी थी, जिसके बाद तत्कालीन एमडी संजय भाटिया ने 2017 तक इसे कार्यान्वित करने का वादा किया था, लेकिन कुछ नहीं हुआ। इसके बाद सीएमडी लोकेश चंद्र और भूषण गगरानी ने दिसंबर 2018 तक मरीना को ऑपरेशनल करने का भरोसा दिलाया था, लेकिन वे भी पूर्व मंत्री गणेश नाइक के ग्लास हाउस वाले वाटर फ्रंट पर मरीना को तैयार करने में विफल रहे। इसके लिए भगीरथ प्रयास करने में जुटी बीजेपी विधायक मंदा म्हात्रे को अब यकीन है कि जो 6 सालों में नहीं हुआ वह अब की बार साकार होकर रहेगा। यदि ऐसा होता है तो इससे नवी मुंबई को नई पहचान और पर्यटन दोनों को बल मिलेगा।
नहीं, इसके लिए मैंने काफ़ी कोशिश की।
राज्यपाल तक हम लोग गए थे, इसलिए राज्यपाल ने 2018 के अभिभाषण में उन्होंने अपने अभिभाषण में कहा था कि ये मरीना प्रकल्प होना कितना जरूरी है और लोगों के लिए एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट आ रहा है और उसके बाजू में अगर मरीना बन रहा है तो बहुत सारा लोग यहाँ पर समुद्र से सैर करने आएंगे, फ्लेमिंगो यहाँ आते हैं, फ्लेमिंगो को देखने आएंगे, ऐरोली तक जाएंगे लोग, वो काफ़ी लोगों को, बच्चों को एक छुट्टी में दिलासा मिलेगा और यहाँ के स्थानिक भूमिपुत्रों को एक रोजगार मिलेगा।
Bureau report, tv1 India.